दिल्ली और मुंबई के बीच ट्रेन का सफर घट सकता है। इसके लिए Railway बड़ी तैयारी कर रहा है। Zee Business की एक्सक्लूसिव जानकारी के मुताबिक दिल्ली से मुंबई और दिल्ली से चेन्नई के बीच रेलवे ट्रैक में सुधार किया जा रहा है ताकि ट्रेनों को 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाया जा सके। इस खबर पर और ज्यादा डिटेल्स लेते हैं। जी मीडिया संवाददाता अंबरीश पांडे हमारे साथ है। अंबरीश, मतलब दिल्ली से मुंबई पहुंचना और दिल्ली से चेन्नई पहुंचना, अब कुछ कम समय में तय किया जा सकता है सफर, क्या तैयारी है इसकी?
जी बिल्कुल, Railway अपने जो इंफ्रास्ट्रक्चर उसको लगातार इंप्रूव कर रहा है और आने वाले दिनों में Railway का प्लान है कि जो भी ट्रेनें चलेंगी, जो लंबी दूरी की होंगी, उनको हाई स्पीड पे चलाया जाए और इसी के साथ ही इसी के लिए Railway जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो ट्रैक है, उनका मेंटेनेंस कर रहा है, उनको अपग्रेडेशन कर रहा है और Railway इस पूरे प्रोजेक्ट पे खर्च कर रहा है लगभग छह करोड़ रुपए, जो कि इस साल के लिए, यानी कि पिछले साल उसने 6,300 करोड़ रुपए का बजट तय किया था, इस बार उसमें 200 करोड़ रुपए का इजाफा किया गया है। और ये सब कुछ इसलिए किया जा रहा है ताकि हाई स्पीड ट्रेनें चलाई जा सकें और जो मौजूदा ट्रेनें हैं उनको भी अगर 160 की स्पीड में चलाना है तो उसका भी ट्रायल करके उसको भी सुनिश्चित किया जा सके। और Railway इसके लिए जो पूरा कॉरिडोर है, यानी कि दिल्ली से चेन्नई तक का और दिल्ली से मुंबई तक का, उसके बीच में जितने भी मैंड अनमैंड क्रॉसिंग्स हैं उनको भी एलिमिनेट कर रहा है, यानी कि बिना क्रॉसिंग के वो पूरा ट्रैक होगा ताकि स्पीड को मेंटेन करने में जगह जगह उसको ब्रेक लगाने की जरूरत ना पड़े, यानी कि एक स्मूथ रनिंग के लिए पूरा ट्रैक जो है सुनिश्चित करना चाहता है Railway. जितनी भी क्रॉसिंग्स हैं उनको हटा दिया जाएगा कंप्लीटली, या तो वो अंडरग्राउंड हो जाएंगे या तो उनके ऊपर से फुट ओवर ब्रिज बनाया जाएगा। साथ ही साथ अभी तक अगर अपडेट देखें तो 216 ऐसे अनमैंड क्रॉसिंग्स को पूरी तरीके से हटाया गया है इन दोनों ही कॉरिडोर में। तो Railway का प्लान यही है कि आने वाले दिनों में इस जो ट्रैक है दोनों रेल Delhi-Mumbai और दिल्ली-चेन्नई, इन पर ट्रेनें जो है 160 की रफ्तार से चलें। और मौजूदा जो स्पीड है वो 90 से 120 की है मैक्सिमम स्पीड, तो उस स्पीड को बढ़ाएगा। इससे इसका अल्टीमेट फायदा कंज्यूमर को होगा, उसको दोनों ही डिस्टेंस को तय करने में अमूमन जो समय लगता था उसमें लगभग ढाई से तीन घंटे तक का बचत भी हो जाएगी। और Railway के लिए एक फायदा ये होगा कि ये जो हाई स्पीड ट्रेन है, जो वंदे भारत जैसी ट्रेनें हैं, वो उनको मौजूदा जो ट्रेन हैं उनसे रिप्लेस कर सकते हैं, यानी कि एक स्मूथ आरामदायक जर्नी होगी और उसके लिए समय भी कम लगेगा। जी।
ट्रेनों को मिलेगी सुपर रफ्तार और ये तैयारी चल रही है दिल्ली से मुंबई और दिल्ली से चेन्नई के रूट में। और ज्यादा जानकारी देने के लिए अंबरीश धन्यवाद करेंगे आपका।